तो गाइज आज की इस video में मैं आपको एक ऐसा वेबसाइट या फिर इसको आप एप्लीकेशन भी समझ सकते हो, बिकॉज ये एक वेबसाइट भी है, साथ ही साथ एप्लीकेशन भी है, android के लिए एप्लीकेशन है जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। और अगर आप वेबसाइट की मदद से ऑनलाइन करना चाहते हो तो वो भी आपको यहाँ पर ऑनलाइन अवेलेबल मिल जाएगा। वेबसाइट के माध्यम से भी इस पर आप वर्क कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये वेबसाइट या फिर ये एप्लीकेशन क्या है। तो इस वेबसाइट या फिर इस एप्लीकेशन में आप क्या कर सकते हो, अपने यूट्यूब वीडियोस के लिए thumbnail बना सकते हो, एक अच्छा सा thumbnail. और दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये इस वेबसाइट या फिर एप्लीकेशन के बारे में शायद से आपने सुना भी होगा, और वो है कैनवा, C A N V A। जी हाँ साथियों, आपने इसके बारे में सुना होगा, बट आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आपको यहाँ पर thumbnail क्रिएट करना है। आज मैं आपको वेबसाइट की मदद से बताऊंगा। अगर आप वेबसाइट की मदद से, क्योंकि मैं अगर आपको वेबसाइट की मदद से समझाऊंगा तो वहां पर मुझे सुविधा होगा आपको समझाने में। आप इस video को पूरा देखिए, अगर नहीं समझ में आता है तो हमें आप डीएम कर सकते हैं Instagram पर, या फिर सिंपल इस video के कमेंट बॉक्स पर कमेंट अपना कर सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम होगा मैं उसका सॉल्यूशन जरूर लाऊंगा। video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आप अभी देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपने pc screen पर, Laptop screen पर। और अब चलिए हम अपना ब्राउजर ओपन करते हैं। अगर आप एप्लीकेशन की मदद से करना चाहते हैं तो सेम प्रोसेस है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अपने ब्राउजर पर आने के बाद आपको सर्च करना है कैनवा। जैसे ही आप यहाँ पर कैनवा सर्च करते हैं, आपके सामने कैनवा का ऑफिशियल जो वेबसाइट है W W dot Canva dot com ये आ जाएगा। सिंपल इस पर आपको टैप करना है, ओपन हो जाएगा। और दोस्तों शुरू में आपको अगर इस वेबसाइट पर आपने साइन अप नहीं करके रखा है, पहले आपको साइन अप करना पड़ेगा अपनी जीमेल अकाउंट की मदद से। तो मैंने यहाँ पर साइन अप करके रखा हुआ है, तो आप भी साइन अप जरूर कर लीजिएगा। ये बहुत अच्छा वेबसाइट है और यहाँ पर आप मतलब कि एकदम प्रोफेशनल लेवल वाला thumbnail कुछ ही आ, मिनट में बना सकते हो और आसानी से बना सकते हैं। अब यहाँ पर आपको डिजाइन एनीथिंग, तो यहाँ पर आपको सर्च करना है यूट्यूब thumbnail। यूट्यूब thumbnail जैसे ही आप सर्च करते हैं आपके सामने रेडीमेड बहुत सारे टेम्पलेट्स आ जाते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे टेम्पलेट्स हैं, आप इनको देख सकते हो और किसी को भी डिजाइन कर सकते हो। चलिए हम यहाँ पर किसी भी एक टेम्पलेट को सिंपल सेलेक्ट करते हैं एंड देन इस पर काम करते हैं, यानी कि उसको एडिट करते हैं। तो चलिए हम किसी भी एक मान के चलिए हम इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर हम एक टेम्पलेट को ओपन कर लिए। अब यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि कैसे एडिटिंग करना है और कैसे कस्टमाइज करना है। तो कुछ इस प्रकार का है। चलिए हम पहले इन टेक्स्ट को डिलीट करते हैं। राइट क्लिक करना है आपको, डिलीट करना है। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा, आपको डिलीट कर देना है। चलिए हमको बैकग्राउंड वाला टेम्पलेट मिल गया।
अब देखिए दोस्तों सिंपल क्या करना है, यहाँ पर देखिए आपको फोटोज वाला ऑप्शन मिलता होगा। फोटोज से ऊपर आपको अपलोड का ऑप्शन मिलता होगा, मेरे कर्जर पर ध्यान दीजिएगा। जैसे हम अपलोड पर ऑप्शन पर टैप करते हैं, यहाँ पर मैंने तीन फोटोज अपलोड करके रखी हुई हैं। दोस्तों अगर आपको यहाँ पर आप शुरुआती में तो आप लोग अपलोड करके नहीं रखेंगे तो यहाँ पर देखिए ऊपर में आपको ऑप्शन मिलता है अपलोड एन इमेज और वीडियो, इस पर टैप करना है। जैसे इस पर आप टैप करते हैं वहाँ आपका फाइल ओपन हो जाएगा और फिर यहाँ अपलोड कर लीजिएगा। अब चलिए हम ड्रैग करते हैं अपने इस वाले पीएनजी को और यहाँ पर ड्रॉप कर देते हैं। जैसे हम ड्रॉप करेंगे हमारा यहाँ पर पीएनजी आ जाएगा। चलिए अब हम इसको इंक्रीज करते हैं और इसकी साइज को अच्छे से एडजस्ट करते हैं। चलिए हमने इसको एडजस्ट कर दिया। अब अगर इस फोटो पर आपको एडिटिंग करनी है तो कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ऊपर में एडजस्ट वाला ऑप्शन है, brightness, contrast, saturation, tint, blur, exposure, vignette, ये सब वर्क कर सकते हैं। इफेक्ट में अगर आप टैप करेंगे तो काफ़ी सारे इफेक्ट भी मिल जाते हैं जो कि आप इस फोटो पर लगा सकते हो। क्रॉप अगर आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर फ्लिप भी कर सकते हो। थ्री डॉट पर क्लिक करने से आप इसको सिंपल लॉक कर सकते हो। अगर आप इसको लॉक कर दोगे तो फिर इसको आप हिला डुला नहीं पाओगे इस फोटो को, और अगर अगेन यहाँ पर अनलॉक कर दोगे तो फिर इसको आप हिला डुला सकते हो। अब चलिए हम यहाँ पर दूसरा वाला पीएनजी को ऐड करते हैं। इसको हम पीएनजी को ऐड करते हैं और इसको फ्लिप करते हैं हॉरिजॉन्टली। चलिए फ्लिप कर दिए और इसको थोड़ा सा हम इधर को छोटा कर लेते हैं और इसको हम यहाँ पर इस कॉर्नर में लगा देते हैं। अब चलिए बात करते हैं टेक्स्ट कैसे ऐड करना है। तो टेक्स्ट ऐड करने के लिए अगेन यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है टेक्स्ट का। जैसे आप टेक्स्ट पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको काफ़ी सारे टेक्स्ट का भी यहाँ पर आपको मिल जाता है टेम्पलेट्स, तो टेक्स्ट का भी टेम्पलेट यूज कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर टेम्पलेट, कोई भी एक टेम्पलेट देख लेते हैं। चलिए टेम्पलेट हम यूज नहीं करने वाले, सिंपल ऐड हेडिंग पर टैप करेंगे। हेडिंग पर आने के बाद यहाँ पर बैक स्पेस, उसके बाद जो भी आपको टैप करना है, जो भी आपको लिखना है वो लिख लीजिए। चलिए हम यहाँ पर लिखते हैं how to make, how to make लिखते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, सिंपल टैप करना है यहाँ पर। उसके बाद हमें इस पर टाइटल पर टैप करना है और इसको जहाँ पर हमें पोजीशन देना है वहाँ पर ले जाना है। यहाँ पर टाइटल का आप कलर सेट चेंज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप टाइटल का मान के चलिए हमने ब्लैक कलर कर दिया, यहाँ से आप बोल्ड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर देखिए ओपन, यहाँ पर आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। चलिए मैं यहाँ पर फॉन्ट पर टैप किए। फॉन्ट पर टैप करने के बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फॉन्ट्स मिल जाते हैं। अभी मेरा थोड़ा सा नेट स्लो, इसी वजह से आपको स्लो दिख रहा होगा। तो यहाँ पर बहुत सारे आपको फॉन्ट्स अवेलेबल मिल जाते हैं, जिन फॉन्ट्स को आप आसानी से यूज कर सकते हो अपने thumbnail में और बहुत ही आसानी से अपने thumbnail को क्रिएट कर सकते हो।
चलिए हम यहाँ पर किसी भी एक thumbnail को सेलेक्ट करते हैं, इसको बोल्ड करते हैं और अच्छे से हम इसको एडजस्ट कर लेते हैं। एडजस्ट कर ली। अब चलिए बात है टेक्स्ट के बैकग्राउंड की। तो बैकग्राउंड कैसे लगाना है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमें जाना है एलिमेंट्स पर। जैसे एलिमेंट्स पर हम जाते हैं, मेरे कर्सर पर आप ध्यान दीजिएगा, एलिमेंट्स पर जाने के बाद यहाँ पर शेप्स हैं काफ़ी सारे, चाहे तो आप शेप्स को यहाँ पर ला सकते हैं। हमने यहाँ पर शेप को लेकर आया, इसको यहाँ पर एडजस्ट कर लेते हैं इसके साइज को। ये देखिए कुछ इस प्रकार से आपको भी इसी तरीके से एडजस्ट कर लेना है। चलिए हमने यहाँ पर एडजस्ट कर लिया, आप चाहे तो इसकी कलर को चेंज कर सकते हैं।
और इसी तरीके से दोस्तों आप बहुत अच्छे से एकदम प्रोफेशनल लेवल का कैनवा वेबसाइट या फिर एप्लीकेशन का मदद लेकर अपने लिए एक अच्छा सा thumbnail क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आप पीएनजी ऐड कर सकते हैं, टेक्स्ट ऐड्स कर सकते हैं। काफ़ी सारे यहाँ पर आपको एलिमेंट्स मिल जाते हैं जो कि आपको शेप में मिल जाएंगे, या फिर अगर आप एरो भी ढूंढोगे तो आपको काफ़ी सारे यहाँ पर एरो भी मिल जाते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये ऑनलाइन वर्क होता है, क्योंकि ये ऑनलाइन वेबसाइट है और वेबसाइट पर आप चाहो तो बना सकते हो, और नहीं तो इसके लिए एप्लीकेशन भी अवेलेबल है प्ले स्टोर पर, वहाँ से भी डाउनलोड करके आप चाहो तो बना सकते हो। तो बस यार आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली video में। तब तक के लिए सही सलामत रहना और सीखते रहो, सिखाते रहो, मचाते रहो। Bye bye guys.